मिठाई की दुकान में हुई लूट। चोर तीस हजार रुपए की नकदी और दस किलो मिठाई लेकर हुए फरार। हिसार जिले के बहबलपुर बस स्टैंड पर एक मिठाई की दुकान से चोरी का मामला सामने आया है। चोरी की घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। पीड़ित की शिकायत पर पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। पुलिस को दी गई शिकायत में दुकान मालिक सत्यवान ने बताया कि बहबलपुर में खेड़ी बिक्री रोड पर उनकी श्री बालाजी मिष्ठान भंडार नाम से मिठाई की दुकान है। जब वह कल सुबह दुकान पर पहुंचा तो उसने शटर टूटा हुआ देखा। तभी उसने पुलिस को सूचना दी। मौके पर पहुंच।